अब आप इस प्रकार से डैमेज कंट्रोल करने की कोशिश की गई, विष्णु लगातार बने हुए। विष्णु देखिए, जब से कैंडिडेट के नाम सामने आने लगे हैं तब से एक चीज समझ में आई है कि कांग्रेस में असमंजस की स्थिति रही है। स्थानीय नेताओं का विरोध भी हमने देखा है कैंडिडेट सिलेक्शन में, और किस प्रकार से क्या चीजें रही हैं कि हमने देखा लगातार विधानसभा, माफ कीजिएगा लोकसभा चुनाव में जिस प्रकार से कैंडिडेट उतारे गए, फिर उनको बदला गया, कईयों के टिकट कटे, कईयों ने कहा कि हम लड़ना ही नहीं चाहते, मैं तो पहले ही आलाकमान को मना कर चुका था। इस प्रकार की तस्वीरें भी हमने देखी हैं। लोकसभा चुनाव में अब ज्यादा वक्त बचा नहीं, पहले चरण में 12, दूसरे चरण में 13 और आसपास ही सब कुछ है, 19 अप्रैल 26 अप्रैल। इन एक महीनों में कहीं इधर उधर कुछ हो गया, अगर कार्यकर्ताओं में गलत मैसेज चला गया, कंधे झुक गए, तब तो फिर से 25 बीजेपी जीत लेगी। विष्णु।
बिल्कुल, क्योंकि कार्यकर्ता कार्यकर्ता है वो पूरा नज़र बना रखे हैं, लगातार बरसों से मेहनत करते रहते हैं, क्योंकि चुनाव ऐसी चीज़ है जिसमें कार्यकर्ता अपना सर्वस्व झोंक देता है।
हम्म।
यही कारण है कि पार्टियों के टिकट पे नज़र रहती है कि कौन किसको मिलता है टिकट। हालांकि कांग्रेस में कई फेरबदल दिखाई दिए, ये सबको पता है कि आ, कुछ लोगों ने टिकट से इनकार कर दिया, कुछ टिकट बदले गए, चाहे जयपुर में हो, यहाँ सुनील शर्मा को टिकट दिया गया था और उसके बाद उन्हें बदलकर प्रताप सिंह खचरियावास को टिकट दिया गया। विवाद सामने आया हो भले ही, लेकिन उनका टिकट बदल दिया गया। इसको लेकर ब्राह्मण संगठनों ने नाराजगी दिखाई। तो अब भीलवाड़ा से दामोदर गुर्जर को टिकट दिया गया था, उन्हें हटाकर सीपी जोशी को प्रत्याशी बनाया गया है। सीपी जोशी ब्राह्मणों का चेहरा, पहले भी यहाँ पर चुनाव लड़ चुके हैं, भीलवाड़ा से मंत्री रह चुके हैं। अब दामोदर गुर्जर को भीलवाड़ा से राजसमंद भेजा है। तो राजसमंद दामोदर गुर्जर के बारे में बता दें कि ये रिटायर्ड पुलिस अधिकारी है, रहे हैं और लगातार चूंकि पुलिस में रहते हुए नौकरी करते हुए जब गुर्जर आंदोलन हुआ तो उस दौरान ये सरकार के नज़दीक आए, लगातार राजनीतिक गतिविधियों में भाग लिया और उसके बाद उन्होंने वीआरएस लेकर अपने जो इंस्टीट्यूशन है यहाँ पर एजुकेशन, यहाँ पर कई देव कॉलेज और देव इंस्टीट्यूशन के नाम से इन्होंने कई जगह, जयपुर सहित कई जगह इन्होंने इंस्टीट्यूशन खड़े किए और उसके बाद ये लगातार सक्रिय राजनीति में आते गए, अब इन्हें टिकट मिला है।
एक बात बताइए, अशोक चांद्रा, बड़ी चीज बताई आपने विष्णु, लेकिन शशि मैं आपका रुख एक बार फिर से करूंगा। देखिए, सब कुछ जो चुनाव होता है वो कहीं ना कहीं जातियों के इर्द गिर्द ही घूमता है। फला नाराज ना हो जाए इसलिए फला को टिकट दे दो। गुर्जर साहब का टिकट यहां पर कटा है भीलवाड़ा से, लेकिन उनको दिया गया है राजसमंद से। वजह क्या लग रही है दोबारा इनको अगर टिकट दिया गया, क्योंकि गुर्जर समाज का वोट बैंक नाराज हो जाएगा, एक ये भी बहुत बड़ा तनाव होगा क्या कांग्रेस पार्टी के खेमे में, क्योंकि हिंडोली से चांदना लड़े, बयालीस हजार वोटों से जीते, गुर्जर है और गुर्जरों का वोट बैंक कांग्रेस के पास था, ये बात तय थी। क्या ये बहुत बड़ा कारण रहा कि इनको यहां से शिफ्ट किया गया, टिकट काटा नहीं गया?
देखिए, डैमेज कंट्रोल की कवायद है, इसलिए शिफ्ट किया है।
हम्म
मुझे लगता नहीं है कि पार्टी बहुत ज़्यादा कुछ अब सोच रही होगी इस सीट के बारे में, क्योंकि पार्टी ने जो मंथन किया है, फीडबैक लिया है, उस आधार पर बदला होगा टिकट।
हम्म
लेकिन जो व्यक्ति आप देखिए टोंक सवाई माधोपुर की टिकट मांग रहा था, आप ये मानिए कि टोंक सवाई माधोपुर हाड़ौती से लगता हुआ क्षेत्र है।
हम्म
हालांकि टोंक जो जिला है वो अजमेर संभाग में आता है, सवाई माधोपुर जिला भरतपुर संभाग में आता है, तो डेमोग्राफी काफ़ी अलग बदल जाती है।
बिल्कुल बिल्कुल।
लेकिन टोंक सवाई माधोपुर के बाद में भीलवाड़ा जिला आपका अटैच हो गया और उस अजमेर जिला अटैच हो गया, और उस जिले को भी छोड़ करके आप राजसमंद भेज रहे हैं, और राजसमंद उन उन व्यक्ति के लिए कितना नया होगा क्षेत्र, वो उस क्षेत्र को जानेंगे, समझेंगे, वहां के कार्यकर्ताओं से मिलेंगे।
हम्म
आप देखिए, बहुत तैयारियां करनी होती हैं, मीटिंग का शेड्यूल बनाना होता है, ब्लॉक अध्यक्षों से बात करनी होती है, स्थानीय नेताओं से बात करनी होती है, विधायक प्रत्याशियों से बात करनी होती है। अब तक जो तैयारी भीलवाड़ा के हिसाब से कर रहे थे वो तैयारी सीधे राजसमंद, यानी आप फिजिक्स की तैयारी करके गए हैं पेपर एग्जाम देने के लिए और आपको पूछ लिया गया है, केमिस्ट्री का पर्चा थमा दिया है जिसको आपने नहीं देखा है पांच दिन से, छह दिन से, या कुछ और पर्चा थमा दिया गया है जिसके बारे में आप जानते नहीं हैं। तो ये तैयारियां मुश्किल होती हैं। हालांकि ये बात भी सही है कि लोकसभा का चुनाव संगठन का चुनाव होता है, किसी व्यक्ति का चुनाव नहीं होता है, क्योंकि आठ विधानसभा क्षेत्रों में घूमना किसी व्यक्ति के लिए आसानी से संभव नहीं है।
हम्म। अच्छा, एक चीज, एक चीज, एक चीज, एक चीज मैं चाहूंगा कि एक चीज मैं चाहूंगा शशि कि आप फटाफट अगर इसको बता पाए तो, अगर सुदर्शन सिंह रावत चुनाव लड़ रहे होते राजसमंद से, तब अगर ये स्थिति बनती, तब गुर्जर कहां जाते?
तो बड़े क्षेत्र को कवर करना, बड़ी सभाओं की तैयारी करना। देखिए, सुदर्शन सिंह रावत अगर चुनाव लड़ रहे होते और पार्टी पूरी एकजुटता से लड़ती तो मुझे लगता है कि उन्हें अच्छा सपोर्ट मिलता, बस बशर्ते पार्टी की सहमति होती, उनकी सहमति होती, क्योंकि आपने प्रहलाद गुंजल को कोटा से दे दिया है, वो गुर्जर समाज का प्रतिनिधित्व करते हैं।
हम्म
सोशल इंजीनियरिंग आपने कहीं कमी नहीं छोड़ी है।
हम्म
आपने टोंक सवाई माधोपुर में हरीश मीणा को देकर के जनरल सीट पर यह कोशिश की है कि वहां आप गुर्जर वोटर्स का और आपका जो परंपरागत वोटर एससी मुस्लिम का रहा है उसका फायदा लेने की कोशिश करें। और अगर सुदर्शन रावत को आप वोट देते तो रावत समाज के वोटर्स परंपरागत रूप से भारतीय जनता पार्टी के साथ जाते हुए माने जाते हैं।
ठीक,
वो अगर लैंडस्लाइड तरीके से आपके पास आता तो मार्जिन में बहुत बड़ा अंतर आता, डेगाना मेड़ता के सीट में अंतर आता।
ठीक है,
आप जेतारण में दिलीप चौधरी को पहले प्रत्याशी जी।
बिल्कुल बिल्कुल।